Welcome to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम काली मिट्टी की क्या विशेषता है और ये भारत में किन किन स्थानों पर पाई जाती है इसके बारे में जानेंगे। ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये एग्ज़ाम में काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट जो है काली मिट्टी की विशेषताएं। तो काली मिट्टी की जो पहली विशेषता है वो है इस मिट्टी का रंग काला होता है, ठीक है। दूसरा, इसे रेगुलर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। काली मिट्टी का और एक नाम रेगुलर मिट्टी है। तीसरा पॉइंट, यह कपास उगाने के लिए आदर्श है और इसे काली कपास मिट्टी के रूप में भी जाना जाता है। इसमें कपास की जो खेती होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। कपास की खेती के लिए इसे उत्तम मिट्टी माना जाता है, इसलिए इसे काली कपास मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। चौथा जो पॉइंट है वो है, ऐसा माना जाता है कि मूल चट्टान सामग्री के साथ साथ जलवायु परिस्थितियाँ काली मिट्टी के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण कारक है। मूल चट्टान सामग्री के साथ साथ जलवायु परिस्थितियाँ भी काली मिट्टी के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण कारक मानी जाती है। पाँच नंबर पॉइंट, ये चिकनी मिट्टी से बना होता है। यह जो मिट्टी है वो चिकनी मिट्टी से बना होता है। यह नमी धारण कर सकता है, यानी इसमें जल को सोखने की क्षमता अधिक होती है। सात नंबर पॉइंट, ये कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटाश और नींबू जैसे पोषक तत्वों से भरपूर है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटाश और नींबू जैसे जो प्राकृतिक चीज़ है वो काफ़ी मिलता है और ये मिट्टी पोषक तत्वों से भरपूर मानी जाती है। आठ नंबर पॉइंट, इसमें फास्फोरिक सामग्री की कमी होती है। गर्म मौसम के दौरान इसमें गहरी दरारें पड़ जाती है जो मिट्टी के उचित वातन में मदद करती है। इसमें क्या होता है, फास्फोरिक सामग्री की कमी होती है, जिस कारण जब काफ़ी गर्मी पड़ती है, जब काफ़ी धूप तेज होती है, तब इसमें क्या होता है, दरारें पड़ जाती है और जो मिट्टी के उचित वातन में मदद करती है। नौ नंबर पॉइंट है, गीली होने पर यह मिट्टी चिपचिपी हो जाती है। जब सूखी होती है तब इसमें दरारें पड़ जाती है, लेकिन जब ये मिट्टी गीली होती है तब ये चिपचिपी हो जाती है। और जब तक पहली बारिश के तुरंत बाद या प्री मानसून अवधि के दौरान जुताई नहीं की जाती तब तक इस पर काम करना मुश्किल हो जाता है। पहली बारिश के बाद ही इसमें क्या करना पड़ता है, खेती के लिए जुताई का काम करना पड़ता है, नहीं तो उसके बाद ये काम मुश्किल हो जाता है। अब ये किस किस स्थान पर मिलता है भारत में, तो स्थान है यह पश्चिम, उत्तर पश्चिम दक्कन के पठार पर फैले दक्कन ट्रैप क्षेत्र में पाया जाता है और लावा प्रवाह से बना है, ठीक है। लावा प्रवाह से यानी ज्वालामुखी विस्फोट के कारण जो लावा प्रभावित होता है उससे यह काली मिट्टी बना होता है। ये महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, सौराष्ट्र यानी मध्य प्रदेश, मालवा और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के पठारों को कवर करते हैं और गोदावरी और कृष्णा नदियों के घाटियों के साथ दक्षिण पूर्व की दिशा में फैले हुए हैं। तो ये था भारत में काली मिट्टी मिलने वाले क्षेत्र का नाम। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। साथ ही और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के आंसर को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।